सबसे पहले इस क्वेश्चन में जो आपसे पूछा गया है कैन वाला, ठीक है, तो उसके अंदर ये डाला जाएगा पार्ट। देन उसके बाद जो आपसे बोला गया है कि आपको दोनों के बीच में बताने हैं इंटीग्रेट एंड उसमें, देन ये सारे पॉइंट्स आपके उसके अंदर जाएंगे। First point, second point and then third point आपको डालना है। थर्ड पॉइंट मैंने पहले दे दिया, सेकंड पॉइंट बाद में दिया है, ठीक है। तो ये थर्ड वाले पॉइंट को लास्ट में करना।